कौन कहता है कामयाबी किस्मत तय करती है? कौन कहता है कामयाबी किस्मत तय करती है? अगर इरादों में दम हो तो मंजिलें भी झुका करती हैं। Welcome you all to the origin. मैं आपका एजुकेटर नमन आपको हिंदी माध्यम का पहला जो अध्याय है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, उसको पढ़ाने जा रहा हूँ। आशा करता हूँ आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे और इसको पढ़ने से पहले आप कक्षा नौवीं के दूसरे अध्याय समाजवाद का उदय यूरोप में उसको पढ़े होंगे, मैं ऐसा आशा करता हूँ। और उसी के साथ हम शुरुआत करते हैं और शुरुआत करने से पहले कुछ समाजवाद और समाजवाद से जुड़े चीज़ों को जानते हैं। जैसे कि आप सभी ने कक्षा नौवीं में पढ़ा होगा कि यूरोप में समाजवाद जो है, तो समाजवाद में समाजवाद में आपने पढ़ा होगा कि यूरोप में कैसे समाज का उदय हुआ, यूरोप में समाज की स्थिति क्या थी और यूरोप में कैसे लोग एक समाज में रहने के लिए प्रयास कर रहे थे, और उसी को हमने पिछले नौवीं कक्षा में पढ़ा था। अब हम जब समाज को बना चुके हैं, सामाजिक स्थिति अब यूरोप की बन चुकी है, तो उसके बाद उन सामाजिक लोगों में राष्ट्रवाद को उदय करना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि बिना किसी राष्ट्रवाद के उदय के लोग एक दूसरे को के साथ भाईचारे के साथ नहीं रह सकते। इसीलिए हम बोल सकते हैं कि समाजवाद पहले विकसित हुआ, उसके बाद राष्ट्रवाद विकसित हुआ। इसीलिए आपके बुक में, आपके पुस्तक में जो दिया हुआ है, समाजवाद पहले दिया हुआ है, राष्ट्रवाद बाद में दिया हुआ है। <clears throat> राष्ट्रवाद जो है आपके दस दसवीं का पहला चैप्टर है और इस पहले चैप्टर में आपको बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, लेकिन सबसे पहले आपको चैप्टर स्टार्ट करने से पहले पढ़ना होगा चैप्टर में आने वाले कुछ दृश्यों के बारे में। आपके इस अध्याय में आने वाले कुछ दृश्यों के बारे में पढ़ना है, तो उसको सबसे पहले हम लोग चालू करते हैं। पहले मैं आपको उन दृश्यों के बारे में और हमारे आज के कक्षा के टॉपिक्स के बारे में बता देता हूं कि कौन कौन से टॉपिक को हम आज कवर करेंगे और कौन कौन से चीज़ों को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे <clears throat> फ्रांस की क्रांति के बारे में। पहला टॉपिक जो है वो आपका फ्रांस की क्रांति है। उसमें उसके बाद दूसरा टॉपिक जो है वो हम पढ़ेंगे यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण। यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण।
फिर तीसरा जो है वो है क्रांतिकारियों का युग अठारह सौ तीस से अठारह सौ अड़तालीस। इन तीनों टॉपिक को हम आज के क्लास में कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा पहला चैप्टर और पहला टॉपिक। और उस टॉपिक को पढ़ने से पहले हम उस टॉपिक से कुछ जुड़ी हुई चीज़ों और तथ्यों को जान लें। देखिए क्या था, हमारे यूरोप में समाज जो है विभिन्न वर्गों में बटा हुआ था और समाज में बहुत सारी विकृतियां फैली हुई थी। उन विकृतियों को देख के एक इंसान रात को सपना देख रहे थे, सोए थे बढ़िया मस्त आराम से अपने बिस्तर पे लेटे हुए थे। उन्होंने सपना देखा और सपने में बहुत सारी चीज़ें देखी। जैसे हम आप जानते होंगे कि हमारे देश में बोलते हैं रात को मेरी मेरे सपने में देवी माँ आई, प्रकट हुई और प्रकट होने के बाद बहुत सारी बातें बताई। वैसे ही अगर मान के चलें तो ये भी जो इंसान थे इनके भी सपने में कुछ आया और सपने में कुछ आने के बाद इन्होंने उस देखे हुए चीज़ों को इन्होंने अपने पेंटिंग में दिखाया, अपने कला के जरिए उसे पेश करने की कोशिश की। और इन्होंने चार पेंटिंग जो है उसे इशू किया, चार पेंटिंग जो है वो इन्होंने बनाया। कौन है ये व्यक्ति, कौन है ये व्यक्ति जिन्होंने ऐसा सब चीज़ किया और जिनके बारे में हम आज पढ़ना चाहते हैं। इस अध्याय में आप जिनके बारे में पहले ही पढ़ना चाहते हैं और पहला ही पढ़ना है वो है फ्रेडरिक सोरियो। पहले आप उनके चेहरे को देख लीजिए। ये है हमारे फ्रेडरिक सोरियो जी, जो कि आपको इन चार दृश्यों के बारे में, जो चार चीज़ों के बारे में इन्होंने आपको अपने पेंटिंग के जरिए बताया, अपने पूरे उस समय के बारे में बताया अपने पेंटिंग के जरिए। ये एक फ्रांस में रहने वाले पेंटर थे। इन्होंने अपने रातों रात जो सपने में देखा उस चीज़ को इन्होंने अपने पेंटिंग में दिखाया। उस पेंटिंग में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें दिखाई। तो उस पेंटिंग के जरिए हमें ये पता चला कि उस समय यूरोप में स्थिति क्या थी और यूरोप के लोग कैसे थे। चलिए आइए देखते हैं इस इनके पेंटिंग में क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। सबसे पहले आप पेंटिंग को देख लीजिए और पेंटिंग के बारे में फिर बाद में पढ़ेंगे। ये है वो पेंटिंग, अगर आपको दिख रहा होगा ये पेंटिंग जो है फ्रेडरिक सोरियो ने बनाया और फ्रेडरिक सोरियो जी ने इस पेंटिंग को बनाने के बाद बहुत सारी चीज़ों को आपको बताने की कोशिश की। कुछ कुछ चीज़ों को मैं हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आप लोग उसको बड़े अच्छे तरीके से देख लें। पहले पहले देखने से ही कुछ चीज़ें याद हो जाती हैं, इसीलिए पहले देख ले। देखने के बाद आपको पता चलेगा कि ये दृश्य कहता क्या है। सबसे पहले यहाँ पे एक पुतला खड़ा हुआ है, ये इसको देखना है, इसके बारे में समझना है। फिर आप देखेंगे कि कुछ झंडे लेके इंसान आगे बढ़ चुके हैं, कुछ इंसान झंडों के साथ पीछे चलते आ रहे हैं। ये सब एक दृश्य हमें ये ऊपर में दिखाई दे रहा है जिसे हम जीसस क्राइस्ट, यीशु कहते हैं, और ये कुछ और लोग यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। इसके अलावा कुछ चीजें आपको जमीन में पड़ी हुई दिख रही होंगी। ये ये सब चीज है क्या और ये फ्रेडरिक सोरियो जी ने क्या किया है, ये पेंटिंग क्या है और हमारे हमें बताने की कोशिश क्या कर रहे हैं, चलिए आइए देखते हैं। तो फ्रेडरिक सोरियो जी ने ये पेंटिंग बनाई और पेंटिंग में बहुत सारे दृश्यों को समझाने की कोशिश की, बहुत सारे दृश्यों को समझाने की कोशिश की कि उस समय फ्रांस का जो स्थिति था और पूरे यूरोप की जो स्थिति थी वो किस प्रकार थी। देखिए, फ्रेडरिक सोरियो जी उन्नीस सौ अठारह सौ अड़तालीस में इन्होंने अपने चार पेंटिंग को बनाया और उस चार पेंटिंग में से एक पेंटिंग आपको ये दिख रही होगी। इसमें उन्होंने इसका नाम दिया, इसमें उन्होंने ये दर्शाने की कोशिश की है कि पूरे विश्व, पूरे यूरोप में जो लोग हैं अब वो धीरे धीरे समाजवाद से ऊपर उठ के लोकतांत्रिक बनने के राह पे चल रहे हैं और धीरे धीरे वो लोग सामाजिक और लोकतांत्रिक तरीके से अपने जीवन को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें उन्होंने और कुछ चीज़ों को दर्शाने की कोशिश की है, जैसे कि निरंकुशवाद का विघटन होना। निरंकुशवाद मतलब होता है कि ऐसा, फ्रेडरिक सोरियो जी के इस पेंटिंग में देखिए कुछ चीज़ें आपको देखनी है और देखने के बाद उसे आपको फिर समझनी है, क्योंकि देखने के बाद आप बड़े आसानी से उन चीज़ों को समझा सकते हैं। उन चीज़ों को पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, आप उसको देख लीजिए, फिर उसके बाद उसको समझेंगे। तो सबसे पहले फ्रेडरिक सोरियो जी के इस पेंटिंग में आपको ये एक पुतला दिख रहा होगा, ये इसे स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी बोलते हैं और आपको पता होगा कि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी New York में है, लेकिन ये यहाँ क्या कर रहा है इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद कुछ लोगों को आप देख रहे होंगे कि अपने राष्ट्र का झंडा लेके वो यहाँ पे चल रहे हैं, देखिए ये। उसके अलावा उनके पीछे कुछ और लोग चल रहे हैं, उनके पीछे कुछ और लोग चल रहे हैं जो अपने राष्ट्र का झंडा लेके चल रहे हैं। ये उसके बाद आप देख रहे होंगे कुछ लोग ऊपर में दिख रहे होंगे और कुछ चीजें नीचे में पड़ी हुई हैं। ये ये चीजें हैं क्या क्या है और फ्रेडरिक सोरियो जी अपने पेंटिंग में बताना क्या चाहते हैं? तो फ्रेडरिक सोरियो जी ने ये सपना देखा था कि हमारा जो यूरोप होगा, उनका जो यूरोप होगा वो यूरोप निरंकुशवाद से हट चुका है और लोकतांत्रिक बन चुका है। उसमें समाजवाद का उदय हो चुका है, लोकतांत्रिक बन चुका है और जितने भी निरंकुश संस्थाएं थी उन उस निरंकुश संस्थाओं को लोगों ने विघटित कर दिया है और लोगों ने उन्हें विघटित करने के बाद अपने आप को एक राष्ट्र की तरह पहचान दिला चुकी है। इस पिक्चर में, इस पेंटिंग में आपको जो दिख रहा है, अब उसकी बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ये स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी, ये क्या दिखाता है आपको, क्या बता रहा है? स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी आपको बताता है कि लोगों में अब लोकतंत्र आ चुका है, उस राष्ट्र में लोकतंत्र आ चुका है। और इस स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी से लोगों को यह समझ आता है कि लोगों में अब भाईचारे की भावना आ चुकी है। उसके अलावा ये जो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है, इसने अपने हाथ में दो चार चीज़ें पकड़ी हुई हैं, जैसे कि आप इसको बोल सकते हैं, ये एक मसाल पकड़ी हुई है ये स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी, जो हमें हमारे पुनर्जागरण के बारे में बता रही है कि लोगों में अब पुनर्जागरण हो चुका है, लोग अपने समाज के प्रति बहुत ही वफादार हो चुके हैं, सभी लोगों को अपने समाज का मानना चालू कर चुके हैं, सभी लोग एक जैसे एक तरीके से रहना सीख चुके हैं। उसके अलावा इसमें एक और चीज़ें चीज़ पकड़ा हुआ है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी ने, वो है यहाँ पे उनके राइट हैंड में, वो है चार्टर ऑफ राइट्स, मतलब लोगों के अधिकार को इन्होंने अपने साथ रखा हुआ है। ये ये लोगों के अधिकार का एक सूटकेस है, सूटकेस में इन्होंने लोगों के अधिकार को रखा हुआ है, वो प्रतीक ऐसा बताना चाह रहा है। और जो भी जो भी लोग जो भी लोग इस स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के आगे हैं, जो भी लोग इस स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के आगे हैं वो लोग इन चीज़ों को पा चुके हैं। जो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी हमें देना चाहती है उन चीज़ों को इन लोगों ने पा लिया है। जैसे कि ये लोग हैं, इतने सारे लोग, और ये लोग हैं फ्रांस के लोग, ये लोग हैं फ्रांस के लोग। तो फ्रांस के लोगों ने अधिकार भी पा लिया है, लोगों में पुनर्जागरण भी हो गया है और वो एक राष्ट्र बनने के कगार पे है, जिसमें आधे लोग आगे पहुंच चुके हैं। ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यूरोप बस अब उस राह में है कि वो अब एक राष्ट्र बन पाए। दूसरा, उनके पीछे कुछ और लोग चल रहे हैं, जैसे कि ये लोग, ये जर्मनी का है, जर्मनी के लोग भी इसी राह पे चल रहे हैं और जर्मनी भी अब धीरे धीरे राष्ट्र बनने के कगार पे है। लेकिन जब फ्रेडरिक सोरियो जी ने ये पेंटिंग बनाई उस समय ये जो है अभी तक जर्मनी एक राष्ट्र नहीं बना था। उन्होंने जब ये पेंटिंग बनाई उस समय फ्रांस जो है वो धीरे धीरे एक राष्ट्र बनने के राह पे था और उनको पीछा करते हुए और भी बहुत सारे देश आ रहे हैं, जैसे कि इटली हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, और भी बहुत सारे देश, ये सब उनके साथ चले आ रहे हैं। उसके अलावा उसके अलावा कुछ और चीज़ें, जैसे कि ये जो आपको ऊपर में कुछ चीज़ें दिख रहे हैं, कुछ लोग दिख रहे हैं, वो ऐसा प्रतीक है, इसका प्रतीक है कि वो हमें आशीर्वाद दे रहे हैं, भगवान हमें या फिर इन लोगों को आशीर्वाद दे रहे हैं कि ये जिस काम के लिए आगे बढ़ रहे हैं वो काम इनका सफलतापूर्वक हो पाए। उस चीज़ों को <clears throat> उनके आशीर्वाद को दिखाने के लिए, उनके आशीर्वाद को बताने के लिए ऐसा ऊपर में कुछ लोगों को बताया जा रहा है। इसमें हमारे उनके कुछ पूर्वज भी शामिल हैं, कुछ और लोग शामिल हैं, भगवान खुद शामिल हैं, भगवान के दूत शामिल हैं, और ये सभी मिलके इन सभी लोगों को आशीर्वाद दे रहे हैं कि आप जो काम कर रहे हैं वो सही है और आप बहुत जल्द सफल होंगे। इसके अलावा कुछ ऐसे देश जो इसमें हमें दिख नहीं रहे, इसका मतलब ये नहीं है कि वो राष्ट्र नहीं बने हैं या बनने वाले नहीं हैं या बनने वाले हैं। इनमें कुछ ऐसे देश हैं जो उस समय जब फ्रेडरिक सोरियो ने राष्ट्र इस पेंटिंग को बनाया उस समय जो है वो राष्ट्र बन चुके थे। वो है स्विट्जरलैंड और और अमेरिका। अमेरिका और स्विट्जरलैंड तब तक राष्ट्र बन चुके थे और फ्रांस जो है वो राष्ट्र बनने के कगार पे है।
और हमने इतने सारे चीज़ों के बारे में बात किया, तो हमने ये भी बात किया कि फ्रेडरिक सोरियो जी ने सपना देखा था। तो इस सपने में उन्होंने क्या देखा था? फ्रेडरिक सोरियो जी ने जो सपना देखा उसमें ऐसा सपना देखा जिसमें वो एक राष्ट्र का विचार कर रहे हैं और वो राष्ट्र राम राज्य की तरह होगा। हमने आज तक एक उदाहरण लिया है कि पूरे विश्व में कोई राज एकदम बहुत अच्छा रहा था तो वो था राम राज्य, जहाँ पे राजा और सामान्य आदमी सब समान थे। वैसे ही फ्रेडरिक सोरियो जी ने सपना देखा और उस सपने में राम राज्य की तरह एक राज्य को देखा और उसे बोला जाता है यूटोपिया, कल्पना दर्श। उनके उनके जो सपना देखा और उन्होंने जो सपना देखा उस सपने को बोला जाता है कल्पना दर्श। इस फ्रेडरिक सोरियो जी के जो कल्पना करने की स्थिति थी उसे कल्पना दर्श बोला गया और इंग्लिश में उसे बोला जाता है यूटोपियन, इंग्लिश में उसे बोला जाता है यूटोपियन व्यू। निरंकुश संस्थानों के बारे में मैं आपको बता चुका। निरंकुश संस्थान वो संस्थान होते हैं जिनके ऊपर कोई भी अंकुश नहीं होता। पूरे देश का नियम कानून और पूरे देश में जितने भी चीज़ें हो रही हैं सिर्फ उन्हीं संस्थानों के द्वारा की जाएंगी और उनके ऊपर कोई और संस्थान नहीं होता जो उनको उनके ऊपर क्या नहीं लगा सके, रोक नहीं लगा सके। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और चीज़ों को पढ़ते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि उस दृश्य में, उस पेंटिंग में बहुत सारे देश एक दूसरे के पीछे चले आ रहे थे। उनमें कौन कौन से देश थे? तो उनमें देश थे जर्मनी, आयरलैंड, ऑस्ट्रिया, सिसिली के साम्राज्य, Lombardy, Poland, England, Ireland, Hungary और रूस। इन सभी देशों के नाम आपको याद करने होंगे क्योंकि ये आपको एक नंबर में पूछ सकता है कि फ्रेडरिक सोरियो के जो पेंटिंग है उन पेंटिंग में कितने देश या कौन कौन से देश आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इनका कूट बना के आपको दे सकता है कि इनमें से कौन कौन से देश उसमें दृश्य में दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा फ्रेडरिक सोरियो जो पेंटिंग बनाए हैं उस पेंटिंग को समझाने के लिए आपको बोल सकता है। तो पूरा उस पेंटिंग को समझाने के लिए हम आपको <clears throat> दिखा चुके हैं कि इस पेंटिंग को आप समझा सकते हैं और इस पेंटिंग को समझाने के लिए हमने आपसे आपको पूरा पॉइंट वाइज लिख के दे दिया है। आपको ये नोट्स जो है आपको मिल जाएंगे।
चलिए आगे देखते हैं, निरंकुश संस्थान, निरंकुशवादी और यूटोपियन, इनके बारे में भी मैंने आपको लिख के दे दिया है। देखिए, शाब्दिक रूप से एक सरकार या एक शासन की प्रणाली जिसको प्र, जिसका प्रयोग शक्ति पर कोई रोक नहीं होता। ठीक है, एक ऐसी शासन प्रणाली जिसमें किसी भी प्रकार का अंकुश नहीं लगाया जा सकता और जिसकी शक्तियों को कोई भी रोक नहीं सकता, वो होता है निरंकुशवादी। और यूटोपियन एक ऐसा समाज की दृष्टि <coughs> इतना आदर्श है कि वास्तव में मौजूद होना संभव नहीं है। चलिए इसको देखते हैं। राम राज्य होना संभव नहीं है, इसको एक हम लोग उदाहरण के जरिए समझते हैं। मान के चलिए आप उन्नीस सौ तिहत्तर के पहले जन्म लिए हैं, उन्नीस सौ तिहत्तर के पहले जन्म लिए हैं और आप उस समय ये सपना देख रहे हैं, ये यूटोपियन के बारे में, मतलब कि कल्पना आदर्श के बारे में हम समझ रहे हैं कि उन्नीस सौ तिहत्तर में आप पैदा, तिहत्तर से पहले पैदा हुए हैं और ये सपना देख रहे हैं कि आप बिना किसी केबल के, बिना किसी वायर वाले फ़ोन से अपने दोस्त को एक देश से बैठे बैठे किसी दूसरे देश में फ़ोन लगाना और उनसे बात करना। ये एक ऐसा सपना है जो उस समय के लिए क्या नहीं है, मुमकिन नहीं है। तो वही होता है यूटोपिया, कि जो मौजूदा स्थिति में वो हो ही नहीं सकता, उसको हम बोल सकते हैं यूटोपिया। ठीक, ये था आपका पेंटिंग का पूरा एक जो समझाने की कोशिश किए हैं। आगे हम आते हैं और आपका पहला टॉपिक जो है वो है फ्रांस की क्रांति और राष्ट्र का विचार। यहाँ से आपका जो अध्याय है वो चालू होता है। इससे पहले जो चीज़ें पढ़ें वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि उससे आपको प्रश्न मिलेंगे, आपको आपके बोर्ड एग्जाम में उससे बहुत सारे चीज़, बहुत सारे प्रश्न आपको मिलेंगे। ठीक, उस पिक्चर से, उस फोटो से, उस दृश्य से हमें कुछ चीज़ों के बारे में कल्पना मिलती है, कल्पना करते हैं, उन चीज़ों को अब मैं बता देता हूँ। जैसे कि उस पेंटिंग में हमें राष्ट्र का एक एक राष्ट्र बनने की स्थिति पता चलती है। उस पेंटिंग से हमें, फ्रेडरिक सोरियो के पेंटिंग से हमें एक राष्ट्र की कल्पना करते हैं कि एक राष्ट्र होगा, क्योंकि उस समय तक उस समय तक जब फ्रेडरिक सोरियो ने इस पेंटिंग को बनाया उस समय तक राष्ट्र नहीं होता था, साम्राज्य होता था। अलग अलग राजा, अलग अलग निरंकुश संस्थाएं इसे चलाते थे। उस समय कोई राष्ट्र नहीं होता था, लोगों में कोई एकता नहीं होती थी। लेकिन धीरे धीरे लोगों ने एक राष्ट्र बनाया और उसे इंग्लिश में नेशन स्टेट बोलते हैं, हिंदी में राष्ट्र राज्य बोलते हैं। और धीरे धीरे लोगों में एक समान विचारधारा आई और लोगों में एक समान स्थिति उत्पन्न हुई और लोग अपने आप को एक राष्ट्र कर, की तरह देखने लगे और लोग एक दूसरे से सिर्फ एक चीज़ ही शेयर करते थे, वो है उनकी पहचान, वो था एक राष्ट्र का होना। जैसे कि हम सब एक पहचान शेयर करते हैं, वो है हम भारतीय हैं, हम भारतीय हैं। वैसे ही धीरे धीरे लोगों में ये आइडिया आने लगा कि वो लोग अब एक जगह के रहने वाले और एक राष्ट्र के लोग हैं। फ्रांस की क्रांति से भी हमें यही पता चलता है। फ्रेडरिक सोरियो जी ने जो पेंटिंग बताई, पेंटिंग बनाने के बाद उन्होंने भी यही चीज़ें बताई। फ्रांस की क्रांति और राष्ट्र का विचार, धीरे धीरे अब लोगों में राष्ट्र का विचार आने लगा, लोग अपने आप को एक राष्ट्र की तरह देखने लगे। अब फ्रांस की क्रांति के बारे में आपने कक्षा नौवीं में पढ़ चुका है कि फ्रांस की क्रांति कैसे शुरुआत हुई, बर्बन जो साम्राज्य था उस साम्राज्य में क्या क्या चीज़ें थी जो लोगों के खिलाफ जा रही थी, समाज कैसा था, किंग लुइस सिक्सटीन जो था, जो राजा था, उसके क्या क्या आडंबर थे, इन सभी चीज़ों के बारे में आप पढ़ चुके हैं। उसी चीज़ को के आगे हम पढ़ने वाले हैं। तो सत्रह सौ नवासी में सत्रह सौ नवासी में जो फ्रांस था वो पूरी तरह से बर्बन जो साम्राज्य था उसके अंदर आता था। बर्बन साम्राज्य का जो राजा हुआ करता था, राजा वो था लुई सिक्सटीन। लुई सिक्सटीन के आडंबर बहुत सारे थे। इस आडंबर के चलते लोग उनसे बहुत परेशान थे। इसी परेशानी के कारण लोगों ने धीरे धीरे उनके खिलाफ एक जंग छेड़ दी और उसी जंग को हम नाम देते हैं, उसी क्रांति को नाम देते हैं फ्रांस की क्रांति, जो कि शुरुआत हुई थी सत्रह सौ नवासी के बाद। फ्रांस की क्रांति जो है उसे हम पढ़ने से पहले फ्रांस के स्थिति के बारे में जान लेते हैं। फ्रांस की जो सामाजिक स्थिति जो थी वो तीन वर्गों में बटी हुई थी, सामान्य लोग और उच्च श्रेणी के दो दो उच्च श्रेणी के लोग। एक जो मदरसा में <coughs> जो आ, चर्च में काम करते थे, और जो लोग एक वो जो राजा से नाता रखते थे, उनको हम जानेंगे। वो समाज की स्थिति थी और उसी समाज की स्थिति को देखते हुए फिर आगे चल के फ्रांस की क्रांति हुई। चलिए देखते हैं। तो हमारे पूरे विश्व में राष्ट्रवाद का जो सबसे पहला हमें दृश्य देखने मिलता है वो इसी फ्रांस की क्रांति से देखने मिलता है। फ्रांस की क्रांति ही वो क्रांति है जहाँ से जो हमारे पूरे विश्व में राष्ट्रवाद जो है वो फैला। तो फ्रांस की क्रांति ही राष्ट्रवाद का जनक ऐसा हम बोल सकते हैं। फ्रांस की क्रांति से ही राष्ट्रवाद का पहला अभिव्यक्ति मिलता है। ये आप लिख सकते हैं कि पूरे विश्व में पूरे विश्व में राष्ट्रवाद जो है वो कहाँ से आया, तो वो फ्रांस की क्रांति से आया। ठीक, एक एक नंबर में एक नंबर के स्थिति में आपको ये पूछ सकता है। ठीक, इसके बाद धीरे धीरे फ्रांस की क्रांति आगे बढ़ती चली गई और फ्रांस के क्रांतिकारियों ने बहुत सारे चीज़ें अपने अंदर विकसित करने की कोशिश की ताकि लोगों में राष्ट्रवाद जो है वो बहुत अच्छे तरीके से हो, जो है वो घर कर जाए। उसको राष्ट्रवाद का जो भावना है उस भावना को उदय करने के लिए लोगों ने बहुत सारे प्रयास किए। फ्रांस के क्रांतिकारियों ने बहुत सारे प्रयास करे और उन प्रयासों के चलते ही धीरे धीरे फ्रांस जो है वो राष्ट्र के रूप में आया। तो सबसे पहला ये जो फ्रांस के क्रांतिकारी थे उन्होंने लोगों में, फ्रांस के क्रांतिकारियों ने लोगों में एक <clears throat> idea develop करने की कोशिश की, एक विचार विकसित करने की कोशिश की और उस विचार को विकसित करने के लिए उन्होंने दो शब्दों को का प्रयोग करना, दो शब्दों का इस्तेमाल करना चालू किया और वो है ला पैट्री और ले सिटायन का। ये दो फ्रांस के दो शब्द हैं। फ्रांस फ्रांस के लोग इन दो शब्दों को प्रयोग करते थे अपनों अपने में राष्ट्रवाद की भावना का उदय करने के लिए। ये क्या है ये शब्द? तो ला पैट्री मतलब होता है पितृभूमि। जैसे हम मानते हैं कि भारत हमारी मातृभूमि है या जो ज़मीन है यह हमारी मातृभूमि है, वैसे ही फ्रांस के लोग मानते हैं कि वो जिस ज़मीन पर रहते हैं वो उनका उनकी पितृभूमि है। दूसरा, वहाँ पे रहने वाले सभी लोग वहाँ के नागरिक हैं। तो दूसरा, फ्रांस के लोग, फ्रांस के जो क्रांतिकारी हैं उन्होंने राष्ट्रवाद की भावना को जगाने के लिए इन दो शब्दों का प्रयोग किया, ला पैट्री और ले सिटायन, इस जिसका मतलब होता है पितृभूमि और नागरिक। मतलब कि जिस पितृभूमि पे हम सब रह रहे हैं हम वहाँ के सभी नागरिक हैं और हम सब एक ही चीज़ों को क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से शेयर कर रहे हैं, वो है हमारा <clears throat> हिस्ट्री, हमारा इतिहास। हम सभी एक ही इतिहास से होके आए हैं, हम सभी एक ही समाज के रहने वाले लोग, और हमारा इतिहास जो है वो सभी क्या है, समान है। हम यही मानते हैं कि हमारा जो इतिहास है वो समान है। आप सभी भी जानते होंगे कि पूरे <coughs> भारत में हम सभी एक ही इतिहास को क्या करते हैं, एक जानते हैं। जैसे कि हमारे इतिहास में मैं बोलूँ भगत सिंह, मैं बोलूँ महात्मा गांधी जी, तो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, और हमारा इतिहास वही भगत सिंह जी हैं और वही महात्मा गांधी जी हैं। ठीक है, तो हम जो साथ में जो एक साथ एक ही तरीके के इतिहास को क्या कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। ठीक, तो वैसे ही फ्रांस के लोग भी एक ही इतिहास को शेयर कर रहे हैं, वो है क्या, उनकी पितृभूमि और उनका एक नागरिक होना। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा उन्होंने किया, उन्होंने <clears throat> जो स्टेट जनरल हुआ करता था, उनका जो पार्लियामेंट हुआ करता था राजा या बर्बन साम्राज्य के टाइम पे, उस पार्लियामेंट का नाम को चेंज कर दिया और उसे कर दिया नेशनल असेंबली। मतलब कि स्टेट जनरल जो हुआ करता था उसके नाम को चेंज करके नेशनल असेंबली कर दी गई, और पूरे नागरिक जो वहाँ के ले सिटायन हुआ करते थे उन्हें उन्हें <coughs> ये बोला कि आप सभी उस नेशनल असेंबली के एक मेंबर हुआ करेंगे। ये था फ्रांस की क्रांति के क्रांतिकारियों का विचार कि क्रांतिकारियों ने कैसे अपने आप को अपने आप को एक राष्ट्र की या उनमें राष्ट्रवाद की भावना उदय करने के लिए उन्होंने क्या प्रयास किए। तो आपको ये क्वेश्चन, ये आपका प्रश्न आएगा कि फ्रांस के क्रांतिकारियों ने क्या क्या प्रयास किए जिससे वो उनके नागरिकों में राष्ट्रवाद का उदय हो पाए। तो आपको इन सभी पॉइंट्स को लिखना है। आपको सभी ये जो नोट्स हैं आपको आपके <clears throat> बहुत ही जल्द आपके जो चैनल है टेलीग्राम उसमें आपको मिल जाएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो नोट्स हैं आपको बहुत ही ज़्यादा इजी लैंग्वेज में, इजी भाषा में आपको सभी प्रश्नों को समझाएगा और सभी प्रश्नों को बताएगा, प्रश्नों के उत्तर देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रांस की क्रांतिकारी, एक आपको प्रश्न मिलेगा कि फ्रांस के क्रांतिकारियों ने, फ्रांस के क्रांतिकारियों की क्या मान्यताएं थी।
यह प्रश्न आपको देखने मिल जाएगा कि फ्रांस के क्रांतिकारी जो थे वो क्या मानते थे। चलिए अब उस इससे बात करते हैं, इस प्रश्न पे बात करते हैं कि फ्रांस के क्रांतिकारी यह मानते थे कि भगवान ने, फ्रांस के क्रांतिकारी यह मानते थे कि भगवान ने उन्हें इस पृथ्वी पे इसलिए भेजा है ताकि वो पूरे यूरोप में रहने वाले लोगों को निरंकुश संस्थानों से, पूरे यूरोप में रहने वाले लोगों को इस निरंकुश संस्थानों से क्या किया जाए, उन्हें छुड़वाए और उन्हें एक राष्ट्र के रूप में विकसित करे। तो सत्रह सौ नब्बे के स्थिति में जो नेपोलियन थे उन्होंने सभी निरंकुश संस्थानों को ध्वस्त कर दिया, सभी निरंकुश संस्थानों को ध्वस्त कर दिया और ध्वस्त करने के बाद उन्होंने अपने इस राष्ट्रवाद के विचार को लेके और भी बहुत सारे देशों में गए, जैसे कि हॉलैंड गए, बेल्जियम गए, स्विट्जरलैंड गए और इटली गए और उन्हें भी एक राष्ट्र के रूप में बनाया। ठीक। और फ्रांस के क्रांतिकारी जो थे, फ्रांस के क्रांतिकारी, उनका क्या मानना था? उनका ये मानना था कि ये जो राजशाही तंत्र है, ये जो राजशाही तंत्र है उन्हें भगवान ने नहीं बनाया है, उसे हमने बनाया है, लेकिन भगवान ने हमें बनाया है ताकि हम इस शासक वर्ग को क्या कर सकें, मिटा पाएं, इस शासक वर्ग को मिटा पाएं। फ्रांस फ्रांस के क्रांतिकारियों का सिद्धांत था कि वो इन निरंकुश संस्थानों को पूरी तरह से ध्वस्त करें और अपने जो जो विचारधाराएं हैं उस विचारधाराओं को और दूसरे देश तक ले जाएं और उनमें राष्ट्रवाद का उदय करें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम नेपोलियन के बारे में जानते हैं। नेपोलियन आप जानते होंगे, आपका नौवीं का जो अध्याय था उसमें ख़त्म किया गया था नेपोलियन के आने तक। उसके आगे का जो है उसे हम इसमें पढ़ेंगे। नेपोलियन जो है, नेपोलियन फ्रांस के एक कमांडर हुआ करते थे, फ्रांस के क्रांतिकारियों के एक कमांडर हुआ करते थे जो अपने <coughs> सेना को लेके दूसरे देशों तक जाते थे और उन देशों को आज़ाद कराने में उनकी मदद करते थे। नेपोलियन जो है वो फ्रांस में रह के रहने वाले एक नागरिक थे। जब वो <coughs> उनका उदय हुआ, जब वो पा, पावर में आए तो उन्होंने अपने फ्रांस में बहुत सारे चीज़ों को क्या किया, थोड़ा सा बदला। वहाँ के जो प्रशासन है, प्रशासन में प्रशासन में थोड़ी सी बद, बदली की, प्रशासन में उन्होंने थोड़ा सा और बेहतरी करने की कोशिश की और उस प्रशासन में बेहतरी करने के लिए उन्होंने अठारह सौ चार में अठारह सौ चार में नेपोलियनिक कोड या फिर सिविल कोड लाया, सिविल कोड लाया जिसे नेपोलियनिक कोड बोलते हैं। ये आपको यहाँ पे थोड़ा सा गलत दिख रहा होगा, घबराइएगा मत, ये आपको नोट्स में सही दिखेगा, नेपोलियनिक कोड, ठीक है। ये इसकी इसकी परेशानी है, ये आपको नोट्स में सही दिखेगा। चलिए, अभी नेपोलियनिक कोड क्या होता है, तो ये आपको क्वेश्चन आएगा, नेपोलियनिक कोड को समझाइए या सिविल कोड को समझाइए, नेपोलियनिक कोड को समझाइए या फिर सिविल कोड को समझाइए। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ ना आ रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न रख सकते हैं, हम आपके प्रश्नों का जवाब अपने दूसरे क्लास में देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो नेपोलियनिक कोड को समझाइए करके आपको क्वेश्चन आ सकता है, छः नंबर का यह क्वेश्चन बन सकता है या फिर चार नंबर का बन सकता है। चार नंबर का या छः नंबर का क्वेश्चन हो तो मैं आपको छः नंबर के लायक ये ये जो प्रश्न है इस प्रश्न को बता देता हूँ, ताकि आप कभी भी उससे कम नंबर का क्वेश्चन आए तो आप इसे बना पाए। देखिए, फ्रांस के जो <clears throat> शासक बने, बाद में इन्होंने फिर से उसी निरंकुशवाद को बढ़ावा दिया। पहले ये जो थे नेपोलियन, ये फ्रांस के एक कमांडर हुआ करते थे, लेकिन धीरे धीरे ये भी शासन करने लग गए। तो नेपोलियन जो थे सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ पंद्रह तक फ्रांस में शासन किया इन्होंने, सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ पंद्रह तक। क्यों? क्योंकि सत्रह सौ निन्यानवे में आप जानते हैं फ्रांस की क्रांति के जरिए लोगों ने फ्रांस के राजा को क्या कर दिया गया क्या कर दिया था, हटा दिया था। फ्रांस के राजा को वहाँ से हटा दिया था। और फ्रांस के राजा के हटने के बाद सत्रह सौ निन्यानवे में नेपोलियन का उदय हुआ। नेपोलियन जैसे ही आए उन्होंने नागरिक संहिता ले आई, इसी को सिविल कोड बोला जाता है। नागरिक संहिता, नेपोलियनिक कोड या फिर सिविल कोड, सभी एक क्या है, <clears throat> एक ही का नाम है नागरिक संहिता। नागरिक संहिता वो संहिता होता है जिसके जरिए नागरिकों पे क्या किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है, नागरिकों को अंकुश में रखा जा सकता है। इसीलिए और नागरिकों के हित के लिए लाया गया ये संहिता, इसमें कुछ कानून पास किए गए, कुछ नियम दिए गए और कुछ जो पुराने चीज़ें थी उसे हटा दी गई। जैसे कि सबसे पहला काम सिविल कोड या फिर नेपोलियनिक कोड के जरिए लोगों को कानून के समक्ष समानता स्थापित की गई। लोगों के लिए कानून के समक्ष समानता स्थापित की गई। आप मेरे साथ लिखते चले जाइएगा, छः पॉइंट आपको लिखना है। तो पहला पॉइंट ये है कि ये अठारह सौ चार में लाया गया नागरिक संहिता था, पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है इसमें कानून के समक्ष समानता स्थापित की गई लोगों के लिए। दूसरा, इसके आगे नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है इसने सामंती व्यवस्था को समाप्त कर दिया। सामंती व्यवस्था इंग्लिश में फ्यूडल सिस्टम बोलते हैं, जिसमें सामंत के जरिए लोग जो राजा हैं वो राज करते थे, उसे समाप्त की गई। क्यों? क्योंकि सामंती व्यवस्था से सामंत जो है वो नागरिकों का या जो वहाँ पे किसान होते थे उनका शोषण करते थे, उसे समाप्त कर दिया। और किसानों को दासता से मुक्त कराया। जो किसान हुआ करते थे उन्होंने जब अपने मालिकों से कोई भी प्रकार का कर लिया होगा, <clears throat> कोई भी प्रकार का लोन लिया होगा, वो लोन को चुका चुकाने के लिए वो दास के तरह उनका काम करते थे, उससे उन्होंने उनको मुक्त कराया ये नागरिक संहिता ने। तो तीसरा पॉइंट है। पहला पॉइंट अठारह सौ चार में यह नागरिक संहिता पेश किया गया कानून के समक्ष। दूसरा पॉइंट है कानून के समक्ष समानता स्थापित की गई इस नागरिक संहिता द्वारा। दूसरा, सामंती व्यवस्था और किसानों को दासता से मुक्त कराया। चौथा पॉइंट है वो है परिवहन और संचार प्रणाली को मजबूत किया गया। उस समय नेपोलियन के आने के बाद हमारा यूरोप का जो या फिर फ्रांस का जो <clears throat> परिवहन व्यवस्था था और संचार प्रणाली थी वो सही नहीं थी, उसे व्यवस्थित किया। कराधान और सेंसरशिप लगाई। कराधान और सेंसरशिप लगाई। कराधान मतलब <clears throat> जो लोगों जो लोग कर चुका नहीं पा रहे हैं उनको कर से मुक्त किया, और जो लोग बेबाक तरीके से पेपर में या अपने किसी और कृत्यों के जरिए सरकार के बारे में बिना किसी रोक टोक के बोले, उसको हटाया गया, सेंसरशिप लगाया गया।
उसके अलावा राजा महाराजा के टाइम में या बर्बन साम्राज्य के समय में गिल्ड जो होता था, गिल्ड क्या होता है? गिल्ड चार पांच लोगों का एक समूह। अब चार पांच लोगों का समूह तो हम भी हैं, मतलब क्या? तो गिल्ड मतलब क्या? तो गिल्ड मतलब काम करने वाले लोग, जैसे कि किसान हो गए, जैसे कि टेलर हो गए, कुछ कारीगर लोग, उनसे मिलके बना है ये गिल्ड। और इस गिल्ड के प्रतिबंध को लगाया गया था बर्बन साम्राज्य के समय में कि जो अलग अलग वर्ग के लोग, अलग अलग काम करने वाले लोग अपने समूह को नहीं बना सकते। जैसे हम लोग आज जानते हैं कि बहुत सारे लेबर यूनियन हैं, बहुत सारे अलग अलग यूनियन, अलग अलग समूह हुआ करते हैं। उन समूहों को उस समय प्रतिबंध था, उनको हटाया गया। फिर एक मानकृत वजन और मापन प्रणाली लाई गई। फ्रांस में उस समय होता था कि लोग अलग अलग जगह पे अलग अलग जगह पे अलग अलग मापन प्रणाली लेते थे, अलग अलग टाइप के मेजरमेंट लेते थे। मान के चलिए कि मैं एक जगह पे हूँ, फ्रांस के एक जगह पे हूँ, वहाँ पे एक मीटर मतलब कुछ और होता था, फ्रांस के दूसरे जगह पे एक मीटर मतलब कुछ और होता था। मापन प्रणाली, जैसे कि मैं एक जगह पे एक किलो मतलब कुछ और लेता था, फ्रांस के किसी और कोने में एक किलो मतलब कुछ और होता था। तो इस अलग अलग मापन प्रणाली और मानकृत वजन प्रणाली को क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। ठीक, मापन प्रणाली और वजन प्रणाली को हटा दिया गया और एकीकृत मापन प्रणाली और वजन प्रणाली को रखा गया। आगे चलते हैं, ये कुछ पॉइंट्स थे। अब आगे आता है, ये है यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण। यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण। अभी तक हम जो पढ़ रहे थे वो फ्रांस में फ्रांस की क्रांति के बारे में पढ़ रहे थे। फ्रांस में फ्रांस की क्रांति और पूरे विश्व में, पूरे यूरोप में राष्ट्रवाद कैसे उत्पन्न हुआ, पूरे यूरोप के लोगों को राष्ट्रवाद के बारे में पता कैसे चला, हम इसको पढ़ रहे थे। अब पढ़ेंगे बाकी यूरोप में और अलग अलग साम्राज्य हुआ करते थे, उनमें लोगों ने राष्ट्रवाद को कैसे उदय किया और उन लोगों में राष्ट्रवाद की भावनाओं को कैसे बनाया गया, इन चीज़ों के बारे में हमें पढ़ना है। इन चीज़ों को अब हम अगले क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी सभी बने रहिए और देखते रहिए हमारे वीडियो को, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका आपको ये क्लास कैसी लगी, और इस क्लास से जुड़ी हुई कोई भी प्रश्नों को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। उन प्रश्नों को हम उन प्रश्नों के जवाब बहुत जल्द आपको या तो दूसरे क्लास में देंगे या फिर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देंगे। तब तक के लिए मैं <clears throat> नमन देवांगन आपके शुभकामनाओं के साथ आपके इस क्लास को ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद।